Friends, Ram net J R F channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम N T A NET paper one की तैयारी करवाते हैं, वो भी एक सिस्टमेटिक तरीके से। इससे पहले मैंने कई वीडियो अपलोड की हैं टीचिंग एप्टीट्यूड और आई सी टी की, और मॉक टेस्ट सीरीज भी मैंने स्टार्ट की है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप उसे भी देख लें। तो आइए आज इस वीडियो में हम जानेंगे मेमोरी क्या है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Computer memory, memory of computer. Input device द्वारा इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर की मेन मेमोरी में स्टोर किया जाता है। कंप्यूटर में मेमोरी बड़ी संख्या में डेटा व इंफॉर्मेशन को स्टोर करने का मुख्य साधन है। जो भी हमारे इनपुट डिवाइस हैं, अगर हमें कोई भी इंफॉर्मेशन कंप्यूटर तक पहुंचानी है तो हमें डिवाइस की हेल्प चाहिए। हमारे इनपुट डिवाइस होते हैं कीबोर्ड, माउस, स्कैनर, ये सब हमारे इनपुट डिवाइस हैं। तो इंफॉर्मेशन पहुंचाने के लिए हम इनपुट डिवाइस की मदद से जो हमारा डाटा होता है उसको हम मेन मेमोरी तक पहुंचाते हैं। और मेन मेमोरी बड़ी संख्या में डाटा व इंफॉर्मेशन को स्टोर करने का एक प्रमुख साधन है। तो आइए देखते हैं मेमोरी यूनिट क्या है। यूनिट ऑफ मेमोरी, कंप्यूटर की मेमोरी में जो डाटा प्रोसेस किया जा रहा है और इस प्रोसेसिंग को जिस प्रोग्राम द्वारा कंट्रोल किया जा रहा है, दोनों को स्टोर किया जाता है। मेमोरी की प्रत्येक सेल एक बिट डाटा स्टोर करती है। Eight binary digit, eight binary digit या एट बिट्स के ग्रुप को अक्सर एक बाइट कहा जाता है। बिट मेमोरी की सबसे छोटी इकाई है जिसमें किसी संख्या को स्टोर किया जा सकता है। किसी शब्द में बिटों की संख्या अलग अलग कंप्यूटर्स पर अलग अलग होती है। साधारणतः eight, sixteen, thirty two bits वाले कंप्यूटर होते हैं। कंप्यूटर की मेमोरी में असंख्य सेल्स से बनी होती है जिसमें प्रत्येक सेल इंफॉर्मेशन की एक यूनिट स्टोर करने की क्षमता रखती है। कंप्यूटर मेमोरी की क्षमता बताने वाले यूनिट को के बी कहा जाता है। एक के बी टेन ट्वेंटी फोर बाइट्स के होते हैं। तो मेजरमेंट ऑफ मेमोरी को हम देखते हैं। वन बिट जीरो से नाइन अंक या इससे बनी संख्या, eight bits one byte A to Z कोई भी एक अक्षर, टेन ट्वेंटी फोर बाइट्स एक kilobyte, ten twenty four megabyte kilobyte, one megabyte, ten twenty four M B, one gigabyte. इससे भी आगे होते हैं पेटाबाइट, जोटाबाइट। तो इनको हम एक वीडियो में डिटेल से करेंगे और इनको मैं आपको अच्छी तरह समझा दूंगी। तो इन सबको हम एक वीडियो में इजी वे में समझ लेंगे। तो आइए आगे देखते हैं हमारी मेमोरी कितने टाइप की होती है।
तो हमारी मेमोरी दो टाइप की होती है, प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी। तो चलिए पहले हम प्राइमरी मेमोरी को देखते हैं कि ये क्या है। रैम और रोम को कंप्यूटर की प्राइमरी मेमोरी भी कहा जाता है। ये तो मेमोरी के दो पार्ट हो गए हो गए प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी। और ये मेमोरी के पार्ट हैं रैम और रोम, और इनकी भी आगे पार्ट आएंगे। तो आइए देखते हैं। इन्हें प्राइमरी मेमोरी कहा जाता है, जहां प्रोसेसिंग के दौरान डेटा, निर्देश और इंफॉर्मेशन को माइक्रो प्रोसेसर द्वारा स्टोर किया जाता है। कंप्यूटर स्टोरेज विभाग या मेमोरी डिवाइस की सहायता से बना होता है, जो कंप्यूटर में उपयोग होने वाली सूचनाओं को स्टोर करके रखता है। मेमोरी का यह विभाग सामयिक, इंटरमीडिएट व फाइनल रिजल्ट एवं इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है। मेमोरी डिवाइस इस प्रकार बनाए जाते हैं कि जब भी कंट्रोल यूनिट सी यू को कोई भी इंफॉर्मेशन की आवश्यकता हो तो वे उसे मेन मेमोरी को प्राप्त कर सकें। सी यू द्वारा मेमोरी से इंफॉर्मेशन प्राप्त करने में लगने वाला समय निर्भर करता है कि सिस्टम में कौन सा मेमोरी डिवाइस उपयोग किया गया है। अधिकतम रूप से उपयोग होने वाले स्टोरेज डिवाइस हैं integrated circuit memory, magnetic tape और मैग्नेटिक डिस्क। मेमोरी यूनिट का कंप्यूटर में बहुत ही महत्वपूर्ण व आवश्यक योगदान है, क्योंकि सी पी यू द्वारा चलाए जाने वाले प्रत्येक प्रोग्राम को मेमोरी की आवश्यकता होती है। वस्तुतः प्राइमरी मेमोरी दो प्रकार की होती है, रैम और रोम। ये टॉपिक हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि रैम और रोम से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है और यह इजी भी है। तो आइए देखते हैं। ये ऐसी मेमोरी है सी पी यू से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित है, जबकि ऐसी मेमोरी जिसकी आवश्यकता डाटा को बैकअप करने के लिए होती है उसे ऑक्सिलरी मेमोरी कहा जाता है। प्रोग्राम और डेटा जो सी पी यू द्वारा उपयोग किया जा रहा है केवल वो ही मेन मेमोरी में स्टोर होता है। तो आइए देखते हैं रैम क्या है। रैम रैंडक रैंडम एक्सेस मेमोरी, यह मेमोरी चिप के रूप में होती है जिसे मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर द्वारा बनाया जाता है। यूजर द्वारा इस मेमोरी के हर क्षेत्र को एक्सेस किया जा सकता है। इस मेमोरी के डाटा को स्टोरेज रजिस्टर द्वारा लिया व दिया जाता है, जो सर्किट में एक दूसरे से जुड़े होते हैं और आवश्यकता होने पर इन रजिस्टर को डाटा के लिए हर समय उपयोग किया जा सकता है। इसके इसी के लिए रैंडम एक्सेस मेमोरी कहा जाता है।
मेमोरी एक यूनिट बाइनरी इंफॉर्मेशन को बिट्स के रूप में स्टोर करती है जो वर्ड कहलाते हैं। प्रत्येक शब्द को स्टोर होने के लिए मेमोरी को एक रजिस्टर की आवश्यकता होती है। मेमोरी में एट बिट से बना एक शब्द बाइट कहलाता है। वास्तव में डाटा मेमोरी में जीरो और वन के रूप में स्टोर होता है। जीरो एवं वन के समन्वय से कंप्यूटर को विभिन्न संख्या कोड या किसी एक अल्फ़ाबेट को प्रस्तुत किया जाता है। रैम चिप भी दो प्रकार की होती है, डायनामिक और स्टैटिक रैम। तो इसमें क्या है कि हमारा कंप्यूटर सिर्फ जीरो और वन की ही लैंग्वेज समझता है। हम कोई भी कोई भी डाटा हम उसमें टाइप करते हैं तो यह उस डाटा को जीरो और वन में कन्वर्ट कर देता है। यह इतनी फास्ट तरीके से होता है कि हमें पता भी नहीं चलता कि इसकी प्रोसेसिंग हो रही है। हमें तो ऐसा लगता है जैसे हमने टाइप किया वैसे ही हो गया, लेकिन हमारा कंप्यूटर सिर्फ जीरो और वन की लैंग्वेज समझ समझता है। इसे बाइनरी लैंग्वेज या मशीन लैंग्वेज कहा जाता है। तो रैम के दो प्रकार हैं, डायनामिक और स्टैटिक। आइए इनको देखते हैं। डायनामिक रैम क्या होती है? डायनामिक रैम चिप में ट्रांजिस्टर होते हैं जो किसी इलेक्ट्रिक बटन की तरह ऑन ऑफ होते हैं। उसमें स्थित कैपेसिटर इस ऑन और ऑफ स्थिति को स्टोर कर सकते हैं। ट्रांजिस्टर की ऑन और ऑफ स्थिति के आधार पर कैपेसिटर तो नो चेंज जीरो बिट्स और चेंज वन बिट्स स्टोर करते हैं। कैपेसिटर द्वारा बार बार जीरो और वन स्टोर करते रहने के कारण इन्हें लगातार रिफ्रेश होने की आवश्यकता होती है, जिसके कारण यह मेमोरी वोलेटाइल मेमोरी कहलाती है। आइए देखते हैं static static RAM. Static RAM chip की प्रकृति भी नष्ट होने वाली होती है या नष्ट होने वाली से तात्पर्य इन चिपों में स्थित डाटा नष्ट होना है, किंतु जब तक लगातार करंट सप्लाई या पावर सप्लाई मिलता रहेगा तब उसे अपना डाटा बरकरार रखने के लिए किसी विशेष रीजनरेशन सर्किट की आवश्यकता नहीं होती। स्टैटिक रैम से डाटा को स्टोर करने के लिए डायनामिक रैम से अधिक ट्रांजिस्टर व अन्य यंत्रों की आवश्यकता होती है। इसकी चिप डायनामिक रैम की अपेक्षा अधिक उलझी हुई होती है। इसी कारण स्टैटिक रैम का प्रयोग अधिक स्पेशलाइज्ड प्रोग्राम आदि में किया जाता है, जबकि डायनामिक रैम का प्रयोग अधिकतर साधारण कंप्यूटर में किया जाता है। इन दोनों रैम इन दोनों रैम मेमोरी की नष्ट होने वाली प्रकृति के कारण पावर को बैकअप देने वाली तकनीक, जिसे U P S uninterrupted power system कहा जाता है, का अक्सर प्रयोग किया जाता है। जैसे हमारा कंप्यूटर लाइट जाने के बाद बंद हो जाता है तो उसके लिए हमें यू पी एस की आवश्यकता पड़ती है। यह यू पी एस हमारे कंप्यूटर को बैकअप देता रहता है और इसकी फुल फॉर्म भी इम्पोर्टेंट है, ये कई बार एग्जामिनर पूछ लेता है। तो ये यूनिटरप्टेड पावर सिस्टम, इसे भी हमें याद रखना है। यह एक बैटरी की तरह काम करता है। तो आइए आगे देखते हैं रीड ओनली मेमोरी। जिस प्रकार इसके नाम से यह आभास होता है कि इस प्रकार की मेमोरी से डाटा या इंफॉर्मेशन को केवल पढ़ा या पढ़ा जा सकता है, इसमें कुछ लिखा या पहले से लिखे को बदला नहीं जा सकता। हम समझ सकते हैं कि रोम में डाटा व निर्देश इनको बनाने के दौरान लिखे जाते हैं, तत्पश्चात इसमें किसी प्रकार की किसी प्रकार का संशोधन संभव नहीं है। इसका उपयोग सिर्फ कंप्यूटर द्वारा बूटिंग से पहले अत्यंत विशेष निर्देशों का पालन करने के लिए होता है। ये निर्देश सी पी यू को रोम से प्राप्त होते हैं। इसके विपरीत रैम मेमोरी का उपयोग हर प्रोग्राम एवं डाटा आदि को स्टोर करने के लिए होता है। रोम को बेहतर रूप से समझने के लिए इसकी अन्य शाखाओं को समझने का प्रयास करेंगे। तो आइए देखते हैं रोम के प्रकार कौन कौन से हैं। तो पहला है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। यह कंट्रोल की जाने वाली मेमोरी है। इसे मेमोरी में परिवर्तन किया जा सकता है, किंतु उतनी आसानी से नहीं जितनी आसानी से साधारण मेमोरी को। तो पी रोम की विशेषता है कि इस मेमोरी को सिर्फ एक ही बार में इंस्ट्रक्शंस, डाटा आदि अल्ट्रावायलेट किरणों की सहायता से लिखा जा सकता है। एक बार लिखने का कार्य पूर्ण हो जाने के उपरांत यह मेमोरी हमारी परमानेंट हो जाती है। तत्पश्चात किसी भी प्रकार का परिवर्तन असंभव है। तो हमने ऊपर देखा रैम हमारी जो रैम मेमोरी है वो हमारी टेम्परेरी मेमोरी होती है और जो रोम हमारी मेमोरी है यह हमारी परमानेंट मेमोरी होती है, क्योंकि इसमें रोम में जो डाटा स्टोर होता है उसको हम इरेज नहीं कर सकते। लेकिन इसका एक टाइप है P ROM, programmable read only memory. इसमें हम उस डाटा जो डाटा हमें जो हमारा डाटा उसमें फीड है या ऐड है उसको हम किस अल्ट्रावायलेट किरणों के द्वारा इरेज कर सकते हैं। तो आइए इसका अगला पार्ट देखते हैं।
Erasable programmable read only memory, इन तीनों की हमें फुल फॉर्म भी याद रखनी है। पी रोम और ई पी रोम क्या है इसमें, तो पी प्रोग्रामेबल और इसमें क्या ऐड हो गया इरेजेबल। जैसे रोम रीड ओनली मेमोरी, तो इसमें प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी और इसके आगे ई लगा दे दो erasable programmable read only memory. इसकी फुल फॉर्म भी एग्जाम में आ सकती है, तो इसे भी हमें याद रखना है। तो erasable programmable read only memory देखते हैं। इस प्रकार की रोम मेमोरी को अनेक बार मिटाया या फिर से लिखा जा सकता है। इस मेमोरी के ऊपरी भाग में एक खिड़कीनुमा जगह होती है जहां से विशेष प्रकार की तकनीकी व साधनों की सहायता से अल्ट्रावायलेट प्रकाश द्वारा मिटाने व लिखने का कार्य होता है। अगली हम देखते हैं हमारी मेमोरी, ये रोम का ही पार्ट है, electrically erasable programmable read only memory. जो रीड ओनली मेमोरी हमने देखा था उसमें पहले क्या था प्रोग्रामेबल और सेकंड में था इरेजेबल और इसमें है इलेक्ट्रिकली, ये तीनों की कंबाइंड हो गई, तो इसकी फुल फॉर्म भी हमें याद रखनी है। तो आइए देखते हैं, इलेक्ट्रॉनिक साधनों की सहायता से इन्हें अनेकों बार मिटाया जा सकता है। इसके लिए मेमोरी को उसके सॉकेट से बाहर निकालना पड़ता है। तो इसमें इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के द्वारा हम इसमें कुछ भी डाटा मिटा भी सकते हैं और कुछ डाटा इसमें ऐड भी कर सकते हैं। तो ये हमारी प्राइमरी मेमोरी थी और ये प्राइमरी मेमोरी के पार्ट थे रैम और रोम, और रैम के भी हमने पार्ट देखे और हमने रोम के भी पार्ट देखे। तो आइए अब सेकेंडरी मेमोरी देखते हैं, इसमें क्या है। सेकेंडरी मेमोरी सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है? यह हमारी एक स्टोरेज डिवाइस होती है। तो देखते हैं, बहुत से स्टोरेज डिवाइस डाटा को स्थायी रूप से स्टोर करने के लिए सुविधा देते हैं। इस प्रकार के डिवाइसों को सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस कहा जाता है। ऐसे डिवाइसों में मुख्य डिस्क, एक डिस्क में डाटा उसके सर्कुलर मेटल या प्लास्टिक डिस्क पर एक सीरीज व इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सपोर्ट के रूप में स्टोर होता है। यह डिस्क कंप्यूटर स्थायी रूप से स्थित हार्ड डिस्क में भी हो सकती है और बाह्य रूप से में इस्तेमाल होने वाली फ्लॉपी डिस्क भी हो सकती है।
जबकि सी डी रोम एक अन्य प्रकार की सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है। इसका उपयोग आज हर कंप्यूटर में किया जाता है। यह ऑप्टिकल डिस्क होती है जिसमें लेजर का लेजर बीम का इस्तेमाल करके डाटा को उस पर लिखा जा जाता है। एक डिस्क में स्टोर किए जाने वाले डाटा के आधार पर उस डिस्क की स्टोर करने की क्षमता स्टोरेज कैपेसिटी कहलाती है, जिसे किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट द्वारा मापा जाता है। तो आइए स्टोरेज डिवाइस देखते हैं कौन कौन से हैं। पहला हमारा स्टोरेज डिवाइस है hard disk drive. Disk drive. Hard disk एक विशेष तरह का एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस होता है जो कि पीसी में देखा जा सकता है। Hard disk drive system unit के अंदर लगा हुआ होता है, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर आप हार्ड डिस्क ड्राइव को कंप्यूटर से निकाल सकते हैं। हार्ड डिस्क ड्राइव को की स्टोरेज क्षमता टेराबाइट तक हो सकती है। स्कूलों में विद्यार्थियों के पीसी में अस्सी गीगाबाइट्स के लगभग स्टोरेज की क्षमता होती है। तो हार्ड डिस्क हमारी कंप्यूटर या हमारे पीसी में लगी होती है, इसको हम बाहर निकाल भी सकते हैं और इसकी स्टोरेज कैपेसिटी हम बढ़ा भी सकते हैं। तो आइए आगे देखते हैं। दूसरा दूसरा इसका पार्ट है फ्लॉपी डिस्क। यह floppy disk drive external storage device है जो फ्लॉपी डिस्क से रीड करने और फ्लॉपी डिस्क में राइट करने के लिए प्रयोग होता है। फ्लॉपी डिस्क एक पोर्टेबल स्टोरेज स्टोरेज माध्यम है जो कम डाटा ही संग्रहण कर सकता है। एक फ्लॉपी डिस्क की स्टोरेज क्षमता one point four four M B होती है। नीचे एक सूची दी गई है फ्लॉपी डिस्क की क्षमता व उसके आकार को बताती है। फ्लॉपी डिस्क की एक असुविधा यह है कि इसे चुंबक के प्रभाव, धूल और गर्मी से नुकसान पहुंचाने की पहुंचने की संभावना है। उदाहरण के लिए मामूली magnetic paper clip floppy disk में डाटा को नष्ट कर सकता है। इसलिए आपको अपने स्टूडेंट रिकॉर्ड और दूसरे मुख्य डाटा को मल्टीपल फ्लॉपी डिस्क या कॉम्पैक्ट डिस्क जैसे माध्यम में स्टोर करके रखना चाहिए। फ्लॉपी डिस्क को फ्लॉपी या डिस्केट भी कहा जाता है। तो आइए देखते हैं ये क्या क्या है। इसमें डायमीटर इंचेस दे रखे हैं, इसमें डिस्क्रिप्शन बाइट्स और इसमें इसकी कैपेसिटी कितनी है। तो पहली है one point twenty five twenty five double sided high sided one point two M B. दूसरी है three point five double sided double density seven twenty M B और थर्ड है three point five floppy sided high density one point forty four M B. तो इसमें हम बहुत कम डाटा स्टोर करते हैं। यह पहले यूज होता था, अब इसका यूज़ बहुत ही कम होता है। अब तो बहुत सारे स्टोरेज डिवाइस आ गए हैं, जैसे ये जैसे हमारी पेन ड्राइव आती है तो और भी हमारे बहुत सारे स्टोरेज डिवाइस आते हैं। अब इनका इस्तेमाल बहुत ही कम होता है। तो आज हमने इस वीडियो में जाना कि मेमोरी क्या होती है और इसके टाइप कौन कौन से हैं। तो इस वीडियो में हमने मेमोरी का टॉपिक पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अगर आपको और ज़्यादा वीडियो देखनी है तो इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और साथ में इसे शेयर भी करें। तब तक के लिए खुश रहिए और अपने जीवन में आगे बढ़ते रहिए। Thank you.